हेलो गाईज आजम बात करेंगे रियल मी 3 के नियू अपडेट के बार में तो दोस्तों गर आप रियल मी 3 को यूज करते हैं तो यहाँ पर आप सभी के लिए गूड नियूज है क्योंकि फानली रियल मी की तरफ से सेप्टमबर के मन्त का अपडेट रोल आउट कर दिया गया है जिसका की एंड का वर्जन है 8.22 एंड इस अपडेट में आपको सेप्टमबर 2019 का एंडूर सगरी पैच लेवल भी प्रोवाइड कर दिया गया है एंड इस अपडेट का साइज है 120 MB तो आज की इस वीडियों बात करेंगे रियल मी 3 के इसी नियू अपडेट के बारे में एंड जिनियोजर्स को ये अपडेट अभी तक नहीं मिला है तो उनको ये अपडेट कब तक मिल जाएगा तो सारी इंफोर्मेशन आपको मिलेगी वीडियो के इंड तक आप देखते रहे हैं और सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप पहले बार इस चैनल पर नहीं आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन को प्रेस कर दीजिए ताकि Realme के किसी भी डिवाइस में कोई भी नियू अपडेट आए तो उसकी इंफोर्मेशन सबसे पहले आपको मिल जाए तो दोस्तो साथ में मैं आपको बताऊंगा कि Realme 3 में डार्क मोड और बाकी जो फीचर से Realme OS का अपडेट Android 10 का अपडेट कब तक यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा तो वीडियो को एंड तक आप पूरा देखते रहे तो दोस्तो फाइनली यहाँ पर Realme 3 के लिए नियू अपडेट रोल आउट कर दिया गया है जिसका की फूल वर्जिन है RMX1825EX-11-8.22 तो 8.22 का यह वर्जिन है जो की Realme 3 के लिए कली यहाँ पर रोल आउट किया गया है 120 MB इस अपडेट का साइज है तो छोटे से साइज का यह अपडेट है आई होप आप में से कुछ यह उजरस को यह अपडेट जरूर से मिला होगा आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा दोस्तों अगर बात करी जाए चेंज लोग के बारे में तो इस अपडेट में दो चेंजिस मेंशन किये गए है अपडेटिड आपको सेब्ते ら prizes सेब्सक्रिप्श में प्रोवाइड कर दिया कर दिया गया है जब आप अफजी को HD graphics में प्ले करते हो तो कभी कबार आपको बीच बीच में लेग देखने को मिलते हैं medium settings में आपको अच्छी performance मिल जाती है लेकिन HD graphics में कभी कबार lag देखने को मिल जाती है तो अगर आपको ये issue आ रहा है तो आप मुझे comment box में जुरूर बताईए और दोस्तों कुछ यहाँ पर battery draining problems थी तो उनको भी यहाँ पर fix किया गया है ऐसा यहाँ पर बता गया है बाकी अपडेट करने के बाद 3-4-3 device को use करेंगे तो performance के बारे में तब ही हमें better तरीके से पता लगेगा बाकी आप मुझे comment box में बताईए कि device को अपडेट करने के बाद आपको device की all over performance कैसी लगी बाकी इस अपडेट में इसके इलावा कुछ खास ज्यादा changes देखने को नहीं मिलते हैं only 120 MB के छोटे से size का यह अपडेट है जगर बात करें जाए Android 10, Realme OS and Dark Mode के features के बारे में तो Android 10 का अपडेट Realme की तरफ से बता दिया गया है कि Q2 2020 में Realme 3 को Android 10 का अपडेट मिल जाएगा यहनि April, May and June के महिने में कभी भी आपको Android 10 का अपडेट मिलने वाला है और दोस्तों बात करें Realme OS के बारे में तो Realme OS बेस होने वाला है Android 10 के उपर और दोस्तों Dark Mode के feature के अगर बात करी जाए तो भी आपको कम से कम 2-3 महिने Dark Mode का feature नहीं मिलने वाला है जिहां दोस्तों कम से कम 2 मंत का आपको वेट करना पड़ेगा और Realme की तरफ से बताया गया है कि Color OS 6 में ही वो Realme OS के एक-एक features को धीरे-धीरे करके टेस्ट कर रही है तो दोस्तों Realme OS के कुछ features आपको Color OS में ही आने वाले updates में देखने को मिलेंगे और जब सारे features प्रोइड कर दिये जाएंगे तो finally उसे convert कर दिया जाएगा Android 10 के update के साथ Realme OS में तो दोस्तो Realme OS आपका stock Android की तरह होने वाला है और डार्क बोड वगरा एंड बाकि जो आपके wanted features है वह सारे Realme OS में देखने को मिल जाएंगे तो गाइस बाकि अगर आपको Realme OS के बार में डेटेल में जाना है तो वीडियो आपको प्राइब बटन में मिल जाएगी तो वह वीडियो जरू से चेक आउट कर लिजेगा तो दोस्तों आई होग आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बैल एकन को प्रैस कर दीजिए तो मिलेंगे गाइस नेक्ष विए में तबते के लिए बाए बाए दोस्तों जैखिन ज